हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आशीष प्रजापति है और आज आप लोगों को गुप्तकालीन कुछ ग्रंथ के बारे में मुख्यतः बताने वाले हैं, जो नेट परीक्षा में पूछा जा सकता है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, मालती माधव के लेखक भवभूति हैं, काव्य मीमांसा के लेखक राजशेखर हैं। राजशेखर जो है गुर्जर प्रतिहार शासक महेंद्रपाल प्रथम के राजगुरु थे। उसके बाद एक इसमें मंदिर स्थापना संबंधित प्रश्न आया है। महाकाल मंदिर जो है कहाँ स्थित है? उज्जैन में है। और इसका वर्णन जो है मेघदूत नामक ग्रंथ में मिलता है, जो कालिदास ने किया है। और मेघदूत के लेखक आप लोग देख ही रहे हैं, कालिदास हैं। पत्नी को धनहरी मतलब धन पाने वाला बताया है कात्यायन ने, ठीक। पुराण, रामायण तथा महाभारत को अंतिम रूप दिया गया गुप्त काल में। किस काल में दिया गया? गुप्त काल में। मंदसौर प्रशस्ति का लेखक वासुल है। चंद्र व्याकरण जो है चंद्रगोमी भिक्षु ने लिखा था। चंद्र व्याकरण व्याकरण से संबंधित ग्रंथ है। यह प्रश्न ऐसा पूछता है कि चंद्र व्याकरण का विषय क्या है, तो मतलब इसमें स्पष्टता उत्तर भी छिपा हुआ है, या व्याकरण का ग्रंथ है, ठीक। उसके बाद आप लोग देख ही रहे हैं कितनी संख्या है दर्शनों की। विशुद्धि मग के लेखक बुद्ध घोष हैं, ठीक। महायान सूत्रालंकार के लेखक कौन है? असंग है। असंग कौन थे? एक बौद्ध लेखक थे, ठीक। महायान धर्म के एक बौद्ध लेखक थे। उसके बाद विशुद्धि मग नामक ग्रंथ हीन हीनयान मत से संबंधित है। यह बौद्ध धर्म का एक संप्रदाय था, ठीक, जो चौथी बौद्ध संगीत में इसका उद्भव हुआ था। न्यायावतार के लेखक आचार्य सिद्धसेन हैं। मतलब ये सारे ग्रंथ मिलान से संबंधित प्रश्न आते हैं नेट में, ठीक। उसके बाद यह लघु भास्कर के एक लेखक कौन है? भास्कर प्रथम है, ठीक। लघु जातक वराहमिहिर या ज्योतिषी से संबंधित ग्रंथ है। वराहमिहिर एक ज्योतिष के लेखक थे, ठीक है। आप लोग ध्यानपूर्वक देख लीजिए। उसके बाद अष्टांग हृदय वाग्भट्ट इसके लेखक हैं, जो यह आयुर्वेद से संबंधित ग्रंथ हैं। आज के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों, आगे की वीडियो हम कल बनाएंगे। धन्यवाद दोस्तों।